आज हम लाए हमारे नए यूजर्स के लिए खुश खबरी जिसे जानने के बाद आप जीत सकते हैं धेरो cashback और bonus coupons तो जो यूजर्स है नए और जिनोंने अपना account अभी तक register नहीं किया है तो जल से जल जाकर करें अपना account register और register करने के बाद check करें my coupon page और पाए अपने नए यूजर बोनस coupons जीतने का मौका और साथ ही साथ इन coupons के इस्तमाल से आप जीत सकते हैं balance that will help you in trading So hurry up and don't miss your chance Hello and Namaskar आश्वा करते आप सभी अच्छे होंगे स्वागत है आप सभी का BTC Dana के market podcast में मैं हूँ विशाखा कुंद्रा और आज है गुरुवार तारीक 10 फर्वरी 2022 तो चलिए शुरू करते आज के market updates GMT 5.5 पर गुरुवार के market updates 15 पर UK के लिए 4 ती महाई में वार्षिक और 3 मासिक GDP 37 पर US के लिए OPEC मासिक report 19 पर US के लिए 2 updates जन्वरी में वार्षिक और मासिक core CPI और जन्वरी में वार्षिक और मासिक CPI अगले दिन 12.30 पर US के लिए जन्वरी में federal budget balance अगले दिन 3 बजे New Zealand के लिए जन्वरी में business NZ PMI और अगले दिन सवा 3 पर New Zealand के लिए एक और update जन्वरी में मासिक electronic card खुद्रा बिकरी आईए जानते हैं US Core उपभोगता मूले सूचकांग यानि की CPI महतफोन क्यों है Core Consumer Price Index खाते है और उर्जा को छोड़कर वस्तूओ और सेवाओ की कीमत में बदलाव को मापता है CPI उपभोगता के द्रिश्ची कौन से मूले परिवर्तन को मापता है यह क्रेप प्रवितियों की मुद्रस्पिती में परिवर्तन को मापने का एक महतफोन तरीका है अपेक्षा से अधिक रीडिंग को USD के लिए सकारात्मक या बुलिश के रूप में लिया जाना चाहिए जबकि अपेक्षा से कम रीडिंग को USD के लिए नकारात्मक या मंती के रूप में लिया जाना चाहिए तो अगर आपको हमारे पॉड़कास पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले और अगर इन्फरमेशन आपके लिए यूस्फुल हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिसे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और हम से जुणने के लिए आप हमी जॉइन कर सकते हैं हमारे टेलिग्राम चैनल पर और साथी फॉलो कर सकते हैं हमारे ट्विडेर पेज पर जहां आपको मिलेगी ट्रेडिंग से जुड़ी हर जानकारी So go and check out the description box